हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि अगर आप दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ में BMS में एडमिशन लेना चाहते हैं बैचलर ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़ में, तो क्या Eligibility Criteria है ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो BMS में एडमिशन लेने के लिए आपको ये पूरा कॉम्बिनेशन फुलफिल करना पड़ेगा। क्या कॉम्बिनेशन है? Any one language from list A. तो लिस्ट ए से आपको कोई भी एक लैंग्वेज चूज़ कर लेनी है। अब लिस्ट ए में जो लैंग्वेज मेंशन है वो सेक्शन वन ए और सेक्शन वन बी की सारी लैंग्वेज कंबाइंड है, उसमें से आप कोई भी एक लैंग्वेज चूज़ कर लीजिए, इंग्लिश, हिंदी, पंजाबी, उर्दू, संस्कृत, जो सी लैंग्वेज आप चूज़ करना चाहें आप एक लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। प्लस मैथमेटिक्स कंपलसरी है और प्लस जनरल टेस्ट यानी सेक्शन थ्री आपको ये भी देना है। तो यानी ये तीनों कॉम्बिनेशन एक साथ आपको चाहिए एडमिशन लेने के लिए BMS में। मैं अभी आपको लिस्ट भी दिखा देता हूँ, ठीक है। और जनरल टेस्ट की प्रिपरेशन तो चैनल पर स्टार्ट हो गई है, तो साथ साथ कवर करते चलिए, क्योंकि जितने भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस बनेंगे सारे क्वेश्चंस जो है आपको कवर करवा दिए जाएंगे। और ये सारे कॉलेजेस हैं जो कि BMS जो है ऑफर करते हैं, ठीक है। चलिए मैं आपको लिस्ट में दिखा देता हूँ, लिस्ट बी वन बी टू में क्या चीज़ें मेंशन है, ताकि आप ईजिली जो है समझ जाएँ कि ये है क्या। ये रहा लिस्ट ए, इसमें से आपको कोई भी एक लैंग्वेज चूज़ कर लेनी है, ठीक है। प्लस मैथ्स आपको देना देना कंपलसरी है, मैथमेटिक्स यहाँ पर मेंशन है, ये आपको देना कंपलसरी है। और इसके बाद आपको क्या देना है, जनरल टेस्ट देना है, ठीक है। तो अगर आप ये कॉम्बिनेशन फुलफिल कर देंगे तो इस प्रोग्राम में आप एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, ठीक है। Thank you.